Hello friend, welcome to my channel vba fun और मैं अजय आपके साथ हूं आज कि आप एक एडिटेबल लिस्ट बॉक्स कैसे बना सकते हैं उसके बारे में हम आज आपको बताने वाले हैं कि जैसे आप देखो किसी भी सेल को अगर मुझे चेंज करना है, जैसे यहाँ पे देखोगे कि ये रणविजय है और यहाँ पे भी ये रणविजय है। अगर मैं यहाँ पे इसको रणविजय कुमार कर दूं तो ऑटोमेटिक आपके सीट का भी डाटा चेंज हो जाएगा, आपके लिस्ट टेक्स्ट बॉक्स का भी डाटा चेंज हो जाएगा। साथ में आप यहाँ पे जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो आपका डाटा भी यहाँ चेंज होगा। अगर आप डिलीट करना चाहें तो आप डिलीट कर सकते हैं। और उससे भी ज्यादा इंटरेस्टेड थिंग आज आपको बताने वाला हूं कि आप एक class module कैसे क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे कि एक एनिमेटेड बटन है जो कि जब हम इस पे क्लिक कर रहे हैं तो इसका बैकग्राउंड व्हाइट हो रहा है और इसके साथ साथ ही हमारा ये मल्टी पेज जो है इसके टैब भी चेंज हो रहे हैं, राइट। लेकिन अगर आप कहोगे कि क्या इसके लिए हमने कितना कोड लिखा है, तो चलिए मैं आप लोगों को बताऊं कि इस बटन में मैंने कोई कोड नहीं लिखा है। आप यहां पे देखोगे यहां पे कोई कोड नहीं लिखा हुआ है। तो फिर आप कहोगे ये काम कैसे कर रहा है? तो ये काम बेसिकली कर रहा है, इसके लिए हमने class module क्रिएट किया है और वो भी एक लाइन का। और आप देखोगे यहां पे हमने एक सिंपल class module क्रिएट किया है और जस्ट ये एक लाइन का है जिससे हमारा एनिमेट हो रहा है और एक लाइन का जिससे कि हम अपने मल्टी पेज को नेविगेट कर रहे हैं। और इसके साथ ही ये जस्ट एक application और एक ट्रिक तो है ही, साथ में मैं इसमें आपको बताऊंगा कि आप एएमसी के लिए कैसे कोई application बना सकते हो कि आपका किसी तरह का काम है जहां पे एएमसी का काम लेते हो और उसमें बहुत सारे क्लाइंट आते हैं, अपने सामान देते हैं, रिपेयरिंग मेंटेनेंस होता है, उस तरह के कामों को आप अपने पास रिकॉर्ड में कैसे रख सकते हो। तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लो। आपके एक बार सब्सक्राइब बटन क्लिक करने से मेरा जो मोटिवेशन लेवल है वो हाई रहता है। तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि यहाँ पे जो आप बटन देख रहे थे, जब हम इस पे क्लिक कर रहे थे तो ये इसका जो बैकग्राउंड है ये व्हाइट हो जा रहा था। जिस भी बटन पे क्लिक कर रहे थे तो बेसिकली वो व्हाइट हो जा रहा था। और उसके लिए हमने किसी भी तरह का कोड इस बटन में यानी इस लेवल में नहीं डाला था। तो चलिए उसको हम बताते हैं कि इसे हमने बनाया कैसे। तो इसमें देखिए, सबसे पहले ये सोचिए, किसी भी चीज को डायनामिक करने के लिए हमें किसी के नाम में या किसी भी चीज को, किस चीज को आप डायनामिक बना सकते हो, तो आप न्यूमेरिक वैल्यू को ही डायनामिक बना सकते हो, क्योंकि उस मैथमेटिक्स कैलकुलेशन करते हुए हम जिसे चेंज कर सके तो उसको हम डायनामिक कहते हैं इसके, इस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के लिए। और हम मैथमेटिक कैलकुलेशन किस पे अप्लाई कर सकते हैं, तो न्यूमेरिक वैल्यू पे। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देखिए कि आपके चारों बटन का जो नाम है वो बेसिकली, वो बेसिकली एक ही तरह का है सीरियल नंबर से। जैसा कि हमने आपको बहुत सारे वीडियो में बता रखा है data entry करते वक्त कि कैसे हम टेक्स्ट बॉक्स का नाम सीरियल नंबर से रखते हैं। तो यहाँ पर इसको देखिए, इसका नाम क्या है, बटन वन, इसका नाम है बटन टू, बटन थ्री और बटन फोर। यानी सब में सिमिलर क्या है, बटन तो सब में सिमिलर है, बट इसका जो नाम नंबर है यानी वन टू थ्री फोर, ये मैंने क्या किया है, नंबर में रखा है, जिससे कि हम कैलकुलेट कर सके बाद में आगे पीछे करने के लिए। साथ में आप यहाँ पे देखिएगा कि एक बटन है यहाँ पे, और ये बटन नहीं बेसिकली लेवल है, लेवल को ही हमने लिया है। यहाँ पे एक देखेंगे एक और लेवल है जिसका नाम हमने रखा है एनी बटन, मतलब एनिमेशन बटन। यही क्या करता है, सभी लेवल के नीचे बैकग्राउंड में जाता है। और एक चीज हमेशा ध्यान रखिएगा, इसके बैकग्राउंड में करने के लिए इसको, इस लेवल को आपको टॉप में रखना होगा, और इसका जो बैकग्राउंड है यानी बैक स्टाइल है इसको ट्रांसपेरेंट रखिएगा। आप यहाँ पे देखेंगे इसका बैक स्टाइल जो है ये ट्रांसपेरेंट हमने यहाँ पे कर रखा है, ये ओपेक है और इसको हमने ट्रांसपेरेंट कर दिया। अब इसमें क्या है कि इसको हम रख देंगे अपने जगह पे जहां था, यहाँ पे इसे रख देते हैं। अब हम चाहते हैं कि जब हम इस पे क्लिक करें तो ये वाला नीचे वाला जो एनी बटन था वो इसके नीचे आ जाए, राइट। तो इसके लिए हम पहले क्या करते थे या आप लोग क्या करते होंगे, ये करेंगे कि बटन डॉट क्लिक पे इवेंट करते हैं हम, इस पे जाके क्लिक इवेंट लगाते हैं और क्या करेंगे हम, me dot any button dot left equal to me dot button one dot left, यही करेंगे। और यही ची-, इसी ची-, इसी कोड को हमें चार बार लिखना होगा चारों लेवल के लिए। बटन टू के जगह पे यहाँ बटन वन के जगह पे बटन टू करना होगा, फिर इसी तरह यहाँ पे थ्री के लिए हमें थ्री करना पड़ेगा, फिर चौथे के लिए यानी फोर के लिए हमें यहाँ पे फोर लिखना पड़ेगा, राइट। अब इससे अगर हम रन करें तो ये ऑटोमेटिक आप देखेंगे ये आपका काम करने लगा। लेकिन अगर आप सोचो कि अगर आपके पास इसी तरह के बहुत सारा लेवल है या बटन आप बना रखे हो जिसमें आप एनिमेशन, एनिमेशन देना चाहते हो, या इसमें और भी कुछ कोड लिखा, अभी तो सिंगल कोड लिखा हुआ है, लेकिन और भी कुछ इवेंट ऐड करना हो सेम सभी बटन के लिए, तो क्या हम अपने userform में इतने सारे कोड लिखते रहेंगे बार बार? आज जो हम बताने वाले हैं आपको कि इसे आप कैसे फुल्ली डायनामिक बना सकते हैं, और ये डायनामिक बनाएंगे class module क्रिएट करके। तो आज आप लोगों को हम बताने वाले हैं कि class module, class module कैसे क्रिएट करते हैं और उसका यूज कैसे होता है, राइट। तो चलिए अभी हम इस सबको डिलीट करते हैं और class module में चलते हैं। class module से, में जाने से पहले हमें क्या करना है, हमें यही कोड लिखना है ना। तो चलिए एक को कॉपी कर लीजिए और बाकी सबको डिलीट कर दीजिए, ठीक है। अब आप एक class module इंसर्ट कर लीजिए। कहां से इंसर्ट करेंगे, यहां से class module जब इंसर्ट करेंगे तो यहां पे इस तरह का एक मॉड्यूल आपका इंसर्ट हो जाएगा, राइट। अब इस पर डबल क्लिक कीजिए और यहाँ पे हमको करना क्या है, इसे हम पेस्ट कर लेते हैं। जो वहां पे हमने कोड लिखा था सभी बटन के लिए वो हम यहाँ पे लिख लेते हैं। अब हमें क्या करना है, पब्लिक विथ इवेंट्स, हमें एक इवेंट क्रिएट करना है और किसके लिए, तो level button as a level button हमारा क्या है, हम किस में इवेंट डालना चाहते हैं, एमएस फॉर्म के किस चीज में इवेंट डालना चाह रहे हैं, तो लेवल में, तो लेवल हम लिख देंगे। अगर मुझे टेक्स्ट बॉक्स में क्रिएट करना है तो टेक्स्ट बॉक्स लिखेंगे, अगर मुझे इमेज में लेवल क्रिएट, इवेंट क्रिएट करना है तो इवेंट लिख देंगे, राइट। उसके बाद यहाँ पे करेंगे private sub level button underscore click, ये एक इवेंट हम इसमें ऐड कर देंगे। और हमें क्या करना था, बस एक जगह ये कोड इसमें डाल दें, यही कोड डालना है, बट इसमें चेंज क्या करना है वो थोड़ा देखिए। हम यही चाह रहे थे ना कि me dot button one dot left, me dot button two dot left सब में डाल रहे थे। तो हम चाह रहे हैं कि जो हमने यहाँ पे लेवल क्रिएट किया है, ये जो हमने एक इवेंट क्रिएट किया है, इसका नाम डाल दीजिए यहाँ पे एलवीएल बटन, ये सभी बटन में जाके सेट हो जाएगा, राइट। और यहाँ पे आपको मी नहीं लिखना होगा क्योंकि क्लास को ये नहीं पता है कि आपका कौन सा userform खुला हुआ है, तो यहाँ पे आपको बताना होगा किस userform के लिए आपको करना है। दैट्स इट, इतना ही कोड आपको यहाँ लिखना है। और अब चलिए यहाँ, अब userform के इनिशियलाइज में हम ये कोड को एक बार लगा देंगे। तो यहाँ पे हम सबसे पहले कॉल कराएंगे अपने क्लास को। तो क्लास को कॉल कराने के लिए हम क्या करेंगे, dim level event as a class one, ठीक है, क्लास वन हमने इवेंट कर दिया, क्लास वन मॉड्यूल को हमने यहाँ पे कॉल कर लिया। अब इनिशियलाइज में यहाँ पे क्या करना है, मुझे सेट कहाँ करना है, तो हमें चारों बटन में सेट करना है। तो मान लीजिए कि हम क्या करेंगे, फॉर एड इवेंट एक लूप चलाएंगे इक्वल टू वन टू फोर और यहाँ पे इसको क्लोज कर देते हैं। अब यहाँ पे करते हैं सेट, क्या मुझे करना है, सेट करना है, क्या सेट करना है, तो लेवल इवेंट करना है। तो लेवल इवेंट डॉट, यानी लेवल इवेंट में जो क्ला, एज ए क्लास हम बनाए हैं उसमें कौन सा हमने इवेंट लगाया था, तो एलवीएल बटन के नाम से बनाया था, तो एलवीएल बटन यहाँ आ गया इक्वल टू, यहाँ पे अगर हम कर दें me button and add event, तो ये मेरा काम करेगा। चलिए देखते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे एरर इसलिए आ रहा है, ये कह रहा है ना कि ऑब्जेक्ट वेरिएबल और with block, block variable not set. Basically यहाँ पे मुझे न्यू क्लास वन करना है, इसके लिए न्यू क्लास वन, राइट। अब इसे हम रन करते हैं, तो अगर क्लिक कर रहे हैं तो ये तो काम कर ही नहीं रहा है, लेकिन ये बटन कहाँ काम कर रहा है, इस पे काम करेगा, कर रहा है इस पे काम, बाकी किसी बटन पे ये काम नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है, अब यहां देख, इस कोड को थोड़ा समझिए। ये क्या लूप तो चल रहा है, ये पहला बार ऐड इवेंट हुआ, पहला बार ये काम किया और किस में सेट कर दिया, ये ये सेट कर दिया बटन वन में। जब दूसरा बार लूप चला तो बटन वन से रिमूव हो गया और बटन टू में ऐड इवेंट हो गया। तीसरा बार चलेगा, चौथा बार चलेगा, उसी तरह क्या करेगा, ऐड करता जाएगा, रिमूव भी करता जाएगा।
तो अब ये सोचो इसके मेमोरी में कैसे हम स्टोर करके रख सकते हैं। या तो है कि हम मल्टीपल वेरिएबल डिक्लेयर कर दें, जैसे dim level event one, dim level event two, dim level event three, dim level event four, इस तरह करके, और सब में इसको डाल दे, राइट। सभी बटन में अलग अलग डाले, तो फिर आप कहोगे फिर फायदा क्या है, फिर तो हमें उतना कोड वहां ना लिख के यहां लिखना पड़ा। तो इससे बचने के लिए आपको पता है कि अगर आपको मल्टीपल वेरिएबल डिफाइन करना है तो कौन सा वेरिएबल डिफाइन करना चाहिए। एग्जैक्टली आप समझ गए होंगे, एरे फंक्शन का हम यूज करेंगे। अब यहां पे हम डाल देते हैं, क्योंकि हम उतना डायनामिक अभी नहीं बना रहे, अभी हम सिंपल डायनामिक बना रहे हैं। तो यहां पे हमारे टोटल कितने बटन है, चार बटन है। तो एरे का वेरिएबल कहां से स्टार्ट होता है, जीरो से। तो जीरो से लेके जीरो से अगर काउंट करना शुरू करें तो चार नंबर कहां तक जाएगा, तीन नंबर तक, जीरो वन टू थ्री, चार हो गए। तो यहां पे हम थ्री डिफाइन कर देंगे, राइट। और यहां पे लेवल इवेंट के बाद यहां पे क्या करेंगे हम, कहां से स्टार्ट करना है, जीरो से थ्री करना है। तो जीरो से थ्री हमारा क्या रन, रन कर रहा है, ऐड इवेंट। तो यहां पे कर देंगे ऐड इवेंट, और इस कोड को भी रन कहां से करेंगे, जीरो से लेके थ्री तक, राइट। अब आप इसे अगर रन करो तो ये क्या कर रहा है, एरर आ रहा है। अब आप पूछोगे कि एरर क्यों आया, तो क्या कह रहा है, could not find the specify object. मतलब क्या है कि यहां पे हमने क्या किया कि मी बटन जीरो, ये ऐड इवेंट की वैल्यू क्या होगी फर्स्ट टाइम में, जीरो। तो ये बटन जीरो के नाम से तो कोई बटन है ही नहीं, इसीलिए ये एरर आ रहा था। तो इसको आप कैसे हैंडल करेंगे, आपके बटन का नाम क्या है, बटन वन टू थ्री फोर, तो इसमें जीरो में क्या करना होगा, प्लस वन करना होगा। इसीलिए मैंने कहा था कि नाम में नंबर मैंने क्यों सीरियल नंबर से ऐड किया था। अब आप इसे अगर रन करें तो यहाँ पे आप क्लिक कर रहे हैं, काम कर रहा है सभी बटन में। अब ये जिस बटन में आप क्लिक कर रहे हैं, जिस भी लेवल में, उसमें काम कर रहा है। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा कि क्लास कैसे क्रिएट करते हैं, class module, राइट। अब एक बार चलते हैं इसमें, यहाँ पे अब हम इसमें एक बटन बना लेते हैं सेव का, दैट्स इट. तो यहाँ पे हम एक कमांड बटन ही लेते हैं जस्ट, और इसके फॉन्ट साइज को भी कमांड में कर देते हैं सेव। फॉन्ट साइज हमारा जैसा है सबका उसी तरह का रखेंगे, इम्पैक्ट, और इसे व्हाइट कर देते हैं या इसका बैक स्टाइल भी ट्रांसपेरेंट कर देते हैं, थोड़ा अच्छा रहेगा। अब इसके लिए कौन सा कोड लिखेंगे, मेरा लास्ट से लास्ट वीडियो आपने देखा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा कि हम यहाँ पे कौन सा कोड लिखेंगे। हम बहुत ज्यादा लंबा कोड नहीं लिखेंगे, हम ये इतना ज्यादा लंबा कोड नहीं लिखेंगे, हम सिंपल क्या लिखेंगे, एक लाइन का कोड। और ये एक लाइन का कोड हम सेव अपडेट के लिए कैसे लिखते हैं, अगर आपने नहीं देखा है, मेरा लास्ट लास्ट वीडियो जो smart smart method of coding वो आप देख सकते हैं, या मैंने इसे आई बटन में भी दे दिया है, आप वहां से भी देख सकते हैं। तो इस पे डबल क्लिक करते हैं और यहां करते हैं, इसका नाम चेंज कर दीजिए, इस बटन का भी नाम कर देते हैं सेव अपडेट बटन। अब यहाँ पे हम उस कोड को लिखेंगे। हमें क्या लिखना है, क्या करना है, call save data, data save, data save. और यूनिक रेंज हमारा क्या है, यूनिक रेंज हमने बताया था, यूनिक रेंज हमारा है ए। तो हम यहाँ पे कहेंगे sheet one dot range A to A, right, comma text box का नाम क्या है। अब ये हमें देखना होगा कि हमारे टेक्स्ट बॉक्स में इस जहां पे जो मैंने टेक्स्ट बॉक्स दिया है इसका नाम क्या है, टेक्स्ट बॉक्स वन, यानी इसका भी नाम देखेंगे सबका सीरियल नंबर है, राइट। तो, तो यहाँ पे कर देंगे टेक्स्ट बॉक्स नेम हमारा हो गया text box, comma unique text box number क्या है तो वन है। सीट का नाम क्या है तो आप सीट का नाम यहाँ पे देख लीजिए क्लाइंट है ये, तो यहाँ पे हम डाल देंगे client, comma text box start कहाँ से हो रहा है तो हमारा एक से स्टार्ट हो रहा है, और एंड कहाँ पर हो रहा है तो एंड हमारा हो रहा है text box one two three four five, five पे क्लोज हो रहा है, तो फाइव हो गया हमारा, या तो टेक्स्ट बॉक्स या सीट जो भी है। उसके बाद बोल रहे हैं कि सीट और टेक्स्ट बॉक्स का नंबर में कोई डिफरेंस है, मतलब कि अगर आपका पहला टेक्स्ट बॉक्स क्या है वन है और सीट में आपका पहला डाटा कितने नंबर कॉलम में, तो वन में ही है, तो कोई डिफरेंस नहीं है, तो हम यहाँ पे क्या डालेंगे जीरो, तो यहाँ पे हम करेंगे जीरो। उसके बाद बोल रहा है कि आपके फॉर्म का नाम क्या है, तो आप यहाँ पे मी भी लिख सकते हो या आप यहाँ पे लिख दो userform one, that's it, right. अब अगर आप इसे रन करो, यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, एक नया कोई आईडी लेता हूँ नाइन नंबर, और यहाँ पे लिखता हूँ राजू कुमार, एड्रेस दिल्ली, कॉन्टैक्ट कुछ भी है अभी, email Raju at Gmail dot com. और जैसे ही आप सेव अपडेट करेंगे तो यहाँ देखिए डाटा आपका सेव हो गया, यहाँ पे डाटा आपका सेव हो गया। अगर इसमें कुछ अपडेट भी करना होगा आपको, अगर आप यहाँ पे कोई दूसरा नंबर भी अपडेट करना होगा तो आप यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। ये अपडेट हो गया, राइट। तो बहुत ही सिंपल है और इसके बारे में मैंने सेव, अपडेट, डिलीट और सर्च इस सब के बारे में मैंने बता दिया था। तो मैं जल्दी जल्दी इसे, तो यहाँ पे मैं यहाँ इसको ले लेता हूँ सर्च। सर्च में भी हम कौन सा कोड लिखेंगे, सर्च बटन, और इसमें कौन सा कोड लिखेंगे, इसमें कोड सेम यही लिखेंगे, बट इसके जगह पे क्या करेंगे, एक काम करते हैं कॉल डाटा सर्च, और डाटा सर्च करने के बाद ये जो है ना यहाँ पे इसको जस्ट हमें कॉपी करना है, इसे जस्ट कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देना है, दैट्स इट, हो गया। यहाँ पे इसे हम अगर एक नंबर डालें और सर्च पे क्लिक करें तो हमारा डाटा यहाँ आ जाएगा। और इसका मैंने फुल डिटेल वीडियो बना रखा है जो मैंने आई बटन में दे दिया है और लिंक में भी डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूंगा, आप देख सकते हैं। अब इसी के साथ में यहाँ पे चलते हैं, हम इसे एक डिलीट बटन भी कर लेते हैं, राइट, इसे कर देते हैं डेल बटन। एंड इसमें कौन सा कोड होगा, इसमें बहुत ही सिंपल सा कोड है। यहाँ पे कहेंगे कॉल डाटा डिलीट, और डाटा डिलीट क्या करना है, सीट रेंज हमारा इसी को कॉपी करना है, आप इसी को कॉपी कर लीजिए सिंपल और यहाँ पेस्ट कर दीजिए। इसमें कुछ चीज़ें चेंज करनी होगी। अब टेक्स्ट बॉक्स का नाम आ गया, यूनिक टेक्स्ट बॉक्स है हमारा, क्लाइंट सीट का नाम भी है। अब यहाँ पे इसकी ज़रूरत मुझे नहीं है। यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे क्या है, सीट के बाद हमें केवल userform का नाम देना है। अब हम इसे अगर रन करें तो यहाँ पे मान लीजिए कि हम नाइन नंबर सर्च कर दिए। अब मुझे इसे डिलीट करना है, जैसे ही डिलीट करेंगे देखिए आपका डाटा यहाँ से डिलीट हो गया single line code से, राइट। अब एक चीज और मैं भूल गया बताना आपको कि सपोज that मान लीजिए कि यहाँ पे मल्टी टैब पेज है, मल्टी पेज है यहाँ पे वन टू थ्री फोर। हम चाहते हैं कि जब हम आइटम डिटेल पे क्लिक करें तो ये पेज टू पे चला जाए। ये जो पेज वन सेलेक्ट है पेज टू पे, और इस पे जब क्लिक करें तो ये पेज थ्री पे जाए। तो आप मुझे बताओ कमेंट करके कि ये कौन से किस कहां पे इस कोड को लिखना पड़े जिससे कि ये हमारा जो मल्टी पेज है ये नेविगेट हो। तो उसके लिए हमको करना होगा यहां पे क्लास में, क्लास में हमें क्या करना होगा, user form one dot multi page one dot value, क्योंकि मल्टी पेज को अगर नेविगेट करना है तो उससे हम नंबर से नेविगेट करते हैं, यानी पेज वन जो होता है उसका नंबर क्या होता है, जीरो, राइट। तो यहां पे हम क्या करेंगे, अब बताइए कि जीरो वैल्यू हम कैसे निकालें। जीरो तो कहीं है नहीं, इस बटन पे जब हम क्लिक करेंगे तो ज्यादा से ज्यादा क्या निकलेगा, लेवल बटन का हम नाम निकाल सकते हैं। लेवल डॉट क्लिक अगर करें हम और उसमें कहें कि लेवल डॉट नेम बताओ तो लेवल का नाम बता देगा, और लेवल का नाम बताएगा तो उसमें से मुझे एक्सट्रैक्ट क्या करना है, तो मुझे एक्सट्रैक्ट उसका नंबर करना है। तो हम क्या करेंगे, राइट, और राइट क्या करना है, L V L button dot name comma one, एक ही चाहिए, राइट, यानी बटन वन टू थ्री फोर है तो हमें एक ही चाहिए, लेफ्ट राइट से हमें कितना नंबर चाहिए, एक चाहिए, माइनस वन, क्योंकि जीरो से स्टार्ट होता है। अगर पहले बटन पे क्लिक किए तो इसका नाम क्या होगा, बटन वन, और बटन वन में से वन अगर हम निकाल लिए तो ये माइनस वन होके क्या हो जाएगा, जीरो। और अगर हम टू पे क्लिक किए तो लेवल बटन कॉमा वन में राइट साइड से पहला कैरेक्टर कौन आएगा, तो दो नंबर आएगा, तो दो में से माइनस वन करेंगे तो क्या होगा, वन होगा। तो इसी तरीके से अब हमको और कहीं चेंज करने की जरूरत नहीं है। आप देखिए जैसे ही हम आइटम डिटेल पर क्लिक करेंगे ये पेज टू हाईलाइट हो गया, रिपेयर डिटेल पर क्लिक करेंगे थ्री पे हो गया, और invoice पे क्लिक किए तो यहाँ चार नंबर दिख रहा है, राइट। चलिए, तो ये तो हम आपको आज बता दिए class module के बारे में। अब हम आपको बताने वाले हैं, जैसा कि आपको स्टार्टिंग में बताया मैंने, इंट्रो में बताया कि यहाँ पे एक मैंने लिस्ट बॉक्स लिया है और ये list box editable list box है, राइट। तो ये एडिटेबल लिस्ट बॉक्स जो है इसके बारे में मैं बता दूं, ये एक पेड Activex Control है जो कि आपको मिलता है बाइकी सॉफ्ट से आप माई सॉफ्ट टूल से पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको ये कंट्रोल मिल जाएगा बाइकी सॉफ्ट से। और मैं इनको thank you बोलूंगा कि इन्होंने मुझे परमिशन दिया है कि मैं इसका वीडियो बना सकता हूँ। आज मैं जो बताऊंगा, आप यहाँ से ट्रायल वर्जन डाउनलोड करके आप चेक कर सकते हैं कि ये सही काम कर रहा है या नहीं, राइट। और ये ट्रायल वर्जन होता है, आप इसे परचेज करके अगर प्रोफेशनली यूज करना चाहते हैं तो आप इसे परचेज करके आप यूज कर सकते हैं। और इनका सबसे अच्छी खासियत बात यह है कि आपको सपोर्ट भी करेंगे, डॉक्यूमेंट कोडिंग से रिलेटेड अगर कहीं प्रॉब्लम होगी तो ये आपको बताएंगे भी कि इसको कैसे सॉर्ट आउट। और ये कोई प्रमोशन नहीं है, जस्ट मैंने सर्च किया, फाइंड मुझे दिखा इस तरह का, तो मुझे लगा कि आप लोगों के साथ ये शेयर करना चाहिए, राइट। तो आप यहाँ से डाउनलोड करके इस, ये ट्रायल वर्जन है इसीलिए इस तरह आ रहा है बार बार मेरे पास। userform में जाना है और इसके टूल बॉक्स में यहाँ पर राइट क्लिक करके एडिशनल कंट्रोल में जाएंगे और आपको यहाँ पे देखेंगे कि ये MST grid view के नाम से एक आपका कंट्रोल होगा, MST grid grid view, इसको चेक कर लेना है। ओके। और टूल के अंदर रेफरेंस में जाकर यहाँ पे भी आप देखोगे, या तो ये ऑलरेडी ऐसे हो जाता है, चेक ऑटोमेटिक चेक भी हो जाता है, इनेबल भी हो जाता है, लेकिन अगर आपके सिस्टम में इनेबल ना हो तो आप यहाँ पे इसे MST grid control for ActiveX को क्लिक कर दें, जिससे कि ये एक्टिव हो जाए आपके Excel में काम करने के लिए। और जस्ट उसके बाद ये जो ग्रिड है इसको आपको इंसर्ट करना है और यहां डाल देना है, राइट। अब इसका क्या है, इसमें डाटा कैसे आएगा, तो चलो आप लिस्ट बॉक्स में, ये बड़ा ही इजी है। बेसिकली क्या है कि जैसे सीट में आपको दिखता है ना, जैसे ऊपर में देखिए एबीसीडी के लिए अलग है, नंबर के लिए अलग है, उसी तरह यहाँ पे देखिए ऊपर में भी यहाँ पे देखिए एक दो तीन इस तरह है ना, ये डिफॉल्ट, ये इसका समझिए ये है वैल्यू, और इसका लेफ्ट साइड ये जो है ये इसका ये नंबर समझिए, यहाँ पे जो नंबर आप देख रहे हैं ये वाला नंबर सब, राइट। तो इसमें डाटा हम कैसे लाए, तो यहाँ पे हम userform में चलेंगे और इसके userform के एक्टिवेट में हम कोड लिखते हैं, जिससे कि स्टेप बाय स्टेप आपको बता सके कि ये काम कैसे करता है। तो देखो सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको ये करना है कि आपके इसमें टोटल डाटा कितना है, यानी कितना ज्यादा डाटा आपको ऐड करना है, टोटल नंबर ऑफ रो कितने हैं। तो ये हम फाइंड कैसे करेंगे कि हमारे सीट में टोटल नंबर ऑफ डाटा के कितने हैं, तो ये हम फाइंड करेंगे लास्ट रो के माध्यम से। तो हम सबसे पहले एक लास्ट रो निकाल लेते हैं। तो लास्ट रो इक्वल टू क्या हो जाएगा, sheet one dot range A and rows dot count dot end XL up dot row. इससे हमें क्या होगा, टोटल नंबर ऑफ रो मिल जाएगा, राइट। अब देखिए यहां पे आपको करना क्या है कि with me dot grid view one, एंड विथ। इसको पहले क्लोज करके, इसको पहले क्लोज कर दीजिए और अब हम इसमें कोड लिखेंगे, इसके प्रॉपर्टी को डालेंगे। तो अब मुझे करना है कि आपके excel में टोटल कॉलम कितने थे, तो पांच। तो आपको क्या करना होगा, डॉट कॉल काउंट कितने करने हैं, फाइव। लेकिन मैंने आपको क्या बताया कि ये आपका जो लिस्ट बॉक्स है, ये जो लिस्ट बॉक्स है ये कहाँ से ले रहा है, ये शुरू से ले रहा है, यानी आपके excel में ये वाला जो है ना इसको भी ये मानता है। तो ये यहाँ से zero one two three four five कितने हुए, फाइव हुए। लेकिन आपके पास ये कितना है, पांच है, और आपको इंसर्ट कितने करने हैं। अगर मैं यहां से गिनती शुरू करूं one two three four five, तो फाइव कॉन्टैक्ट तक ही आएगा। तो हमें इसमें एक एक्स्ट्रा ऐड करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसमें कर देंगे, हम इसमें क्या करेंगे कि इसमें हम प्लस वन कर देंगे, या इसको अभी हम सिक्स कर देते हैं कि कॉलम काउंट कितना होगा, सिक्स होगा। तो चलिए रन कीजिए। यहाँ पे कितने कॉलम आपके ऐड हुए, देखिए one two three four five. Basically ये जो है ना शुरू में जो आप देख रहे हैं इसको भी ये काउंट करते हैं। तो आपको जितने भी कॉलम चाहिए excel सीट में, आपके सीट में जितने भी कॉलम है उससे एक एक्स्ट्रा रखना है, राइट। तो ये तो आपके कॉलम आ गए। अब हो सकता है कि कॉलम जो है यहाँ पे आपका कॉलम काउंट तो हो गया, रो भी तो इंसर्ट करने हैं, तो रो कितने इंसर्ट करने हैं, तो डॉट रो डॉट काउंट। तो रोज काउंट हमें पहले इंसर्ट करना होता है कि इसमें टोटल रोज काउंट कितने हैं। तो रोज काउंट कितने हैं, तो वन आठ है टोटल हमारे यहाँ पे। और इसके लिए भी हमें क्या करना है, एक और एक्स्ट्रा ऐड करना है, राइट। तो इसका जितने डाटा है यहाँ पे हमारा लास्ट रो निकल रहा है, जिससे हमें पता चल रहा है कि कितने हैं, नौ डाटा है इसमें, नाइन टोटल, और नाइन में और एक ये है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे लास्ट रो प्लस वन करेंगे। अब आप इसे इंसर्ट, इसे रन करने पे क्या आया, one two three four five six seven eight nine, ठीक है। ये क्या कर रहा है, इसको भी गिन रहा है, इसीलिए हम यहाँ पे नाइन कर दिए, राइट, सॉरी टेन कर दिए, नाइन प्लस यानी लास्ट रो प्लस वन। अब देखो यहाँ पे थोड़ा अजीब लग रहा है ना कि ये आपको दिखाई दे रहा है, ये आपको दिखाई दे रहा है, तो अजीब लग रहा है, आप नहीं चाह रहे हो कि ये सब देखना, ये सब मुझे दिखाई ना दे। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके अंदर जाएंगे और यहां पे करेंगे डॉट रोज जीरो, यानी पहला वाला जो है उसका हाइट जो है क्या हो, जीरो हो जाए। जैसे ही अब आप इसको रन करो यहाँ पे, तो देखो पहला रो यहाँ जो दिख रहा था इस तरह का वो हाइट हो गया। उसी तरह यहाँ पे कॉलम के लिए क्या करेंगे हम, dot column zero dot width equal to zero, right. जैसे ही आप इसमें इंटर करेंगे तो ये क्या हुआ, ये सारा इसका हट गया। अब देखो एक चीज और बताता हूं यहाँ पे, मान लो कि इसको आपने यहाँ पे इस फॉर्म को थोड़ा छोटा कर दो। सपोज that मान लो कि मैंने इसको जो है, अब इसे हम अगर रन करें तो मान लो कि यहाँ पे अभी आप कुछ लिख दो, अभी मैं लिख देता हूं अजय कुमार। अब इसको अगर स्क्रॉल करोगे तो क्या हुआ, अजय ऊपर चला गया, यानी आपका हेडर जो है वो हाइड हो गया। हम चाहते हैं कि हेडर जो है हमारा हाइड ना हो, तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, तो उसके लिए हमें इस रो को फ्रीज करना होगा।
राइट। तो यहाँ पे करेंगे dot frozen row equal to one, यानी रो को हम हाइड कर दिए। तो चलिए अभी हम यहाँ पे क्या करते हैं, लिखते हैं। ये अभी लिखा तो जाएगा, लेकिन आप यहाँ पे लिख दो कुछ भी और इसे आप स्क्रॉल करो तो आपका वो जो है पहला जो रो है वो दिखता रहेगा हमेशा सामने, राइट। इसे लॉक भी कर सकते हैं आप। अगर आप यहाँ पे जाओ और यहाँ पे कर दो dot dot rows one dot locked equal to true, locked को हम ट्रू कर देते हैं। इससे क्या होगा कि अब इसमें आप कुछ लिखना चाहेंगे ना मैनुअली तो ये नहीं लिखाएगा, राइट। चलिए ओके, लेकिन इसके लिए क्या करेंगे, लॉक करने से पहले हमको डाटा ऐड करना पड़ेगा, राइट। तो पहले हम डाटा ऐड कर लेंगे, उसके बाद इसको लॉक करें। अब चलिए डाटा मुझे अब ऐड करना है, तो डाटा ऐड कैसे करेंगे, तो सिंपल सा है, for data row equal to one to last row next data row, ठीक है। लेकिन इससे क्या होगा, अगर डाटा रो ऐसे ऐड करेंगे तो होगा क्या, चलिए मैं आपको एक एक करके बताता हूं तो आपको आइडिया लगता रहेगा। डॉट सेल, सेल के बाद ये क्या बोल रहा है, सेम जैसे userform में है ना, ज्यादा इसमें बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड नहीं दिया है, बहुत ही सिंपल बनाया है इसको। जैसे यहाँ पे क्या कर रहा है कि रो नंबर, तो रो नंबर हमारा क्या होना चाहिए, डाटा रो। अब कॉलम नंबर क्या होना चाहिए, मान लीजिए कि अभी हमारे पास कॉलम नंबर डायनामिक नहीं है तो वन देते हैं, इक्वल टू कहां से लेना है मुझे, तो sheet one dot cell row number हमारा क्या होगा, data row comma column number one. अगर आप इसे रन करें तो ये क्या हो रहा है, डाटा रो वन है। ये एरर इसलिए आ रहा है कि इसमें जो है ना आपको ये टेक्स्ट लिखना होगा कि सेल डाटा रो, ये माइनस वन नहीं जाएगा, और इसे रन करेंगे तो रन हो गया। आप यहाँ पे देखेंगे client ID one two three four five six seven eight, eight तक आपका डाटा यहाँ पे ऐड हो गया, राइट। ओके, तो अभी आप फ्रोजन का तो समझ गए होंगे। तो एक काम करते हैं, इसे हम बड़ा कर देते हैं पहले। चलिए यहां तक तो हो गया कि आपका रो तो ऐड हो गया, लेकिन हमें साथ में कॉलम भी तो ऐड करना है। तो कॉलम ऐड करने के लिए हम क्या करेंगे, सिंपल सा है कि इसके बीच में एक और हम क्या करेंगे, डाटा कॉलम का लूप चलाएंगे। तो for data column equal to one two one two five, चलिए करके देखते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, डाटा कॉल को क्या कर दें, यहाँ पे डाटा कॉल लिख दें और यहाँ पे भी हम लिख देते हैं डाटा कॉल। यही करना था ना, यही तो बदलना था मुझे, कॉलम बदलना था, तो मैंने यहाँ पे कॉलम बदल दिया। अब अगर हम इसे रन करें तो ये क्या हुआ, ये सारा डाटा यहाँ पे ऐड कर दिया सिंपली। अब आप कहेंगे थोड़ा देखने में अच्छा नहीं लग रहा है, इसका फॉन्ट स्टाइल वगैरह सब चेंज कर दीजिए। तो फॉन्ट स्टाइल जो है आप यहाँ से भी चेंज कर सकते हो डायरेक्टली, इसके लिए कोड लिखने की जरूरत आपको नहीं है। कुछ चीज़ों के लिए मैं बताऊंगा कहाँ कोड लिखने की जरूरत है। सपोज that आप यहाँ पे फॉन्ट में जाओ, आप फॉन्ट में गए और यहाँ पे जो भी आपको फॉन्ट लेना है आप फॉन्ट ले सकते हो। मान लो कि मैं यहाँ पे कालीवरी ही ले लेता हूँ और इसका फॉन्ट साइज नाइन कर देता हूँ। लिस्ट बॉक्स में क्या है, अगर आप बोल्ड करते हो तो फिर सारा बोल्ड हो जाता है, राइट। इसे थोड़ा और बड़ा करते हैं, बट इसमें हो तो गया, लेकिन आप देख रहे हो कि ये अजीब दिख रहा है थोड़ा सा। तो इसका तो पहले साइज विड्थ इसका जो है ना हमें सही करना होगा कि विड्थ हमें क्या करना है। तो देखो विड्थ के लिए या तो आप एक बराबर सबका कर लो, राइट, या आप कोड के थ्रू यहाँ पे कर सकते हो। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक लूप चलाते हैं, कहाँ से कहाँ तक, for data column equal to one two five, क्योंकि डाटा कॉलम ही मुझे करना है। दो बार वेरिएबल ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे करेंगे हम dot column width dot column, और कॉलम नंबर कौन सा है हमारा, तो data column dot width equal to, मान लीजिए कि सौ कर देते हैं, सभी को एक बराबर करते हैं। तो जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे देखिए थोड़ा सा बड़ा हुआ और थोड़ा बड़ा कर देते हैं। तो यहां से कहने का मतलब है कि आप जितना बड़ा करना चाहते हो वो बड़ा कर सकते हो, देख रहे हो। इसी में आपको पहला अगर रखना है तो पहले के लिए एक अलग कोड लिख लो आप। इसको जो यहाँ पे जो लूप है इसको आप दो से चलाओ और इसी में जाकर इसको आप कॉपी करके और फर्स्ट में यहाँ पे डाल दो कॉलम विड्थ इक्वल टू फिफ्टी। अब जैसे ही आप रन करो यहाँ पे तो देखो कॉलम वन नहीं, सॉरी, इसको कॉलम वन करना होगा, राइट। तो ये आपका छोटा हो गया क्लाइंट ने, बाकी सब बड़ा हो गया। और इसी तरह अगर किसी को स्पेसिफिक किसी को बड़ा करना है तो आप बड़ा कर सकते हो। यहाँ पे जो ये फॉन्ट साइज थोड़ा देख रहे हो कि यहाँ पे अजीब दिख रहा है, यहाँ पे अजीब दिख रहा है, ये डिस्प्ले का कुछ प्रॉब्लम है, कोडिंग का ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। अब इसमें एक चीज बताओ, हमें ये जो पहला कॉलम है इसको हमें बोल्ड करना है, तो इसको बोल्ड करने के लिए हम क्या करेंगे, सिंपल सा है, जो हमने फॉन्ट यहाँ पे यूज किया है इसको सेवेंटी कर दीजिए, dot column one dot font bold equal to true, font को हम बोल्ड कर देंगे। तो आप देखिए यहाँ पे ये फॉन्ट हमारा बोल्ड हो गया, सॉरी कॉलम वन केवल हुआ है, कॉलम वन नहीं row one, row one dot font dot bold. इस केस में क्या होगा, सारा का सारा बोल्ड हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे हम चलते हैं फिर से, इसको थोड़ा और बड़ा कीजिए, छुप रहा था, और इसको जो है ना दो सौ कर देते हैं। तो ये हमारा सही हो गया, ये पूरा का पूरा सभी में आ रहे हैं। ये तो हो गया सिंपली आपको डाटा ऐड करने। तो चलिए यहाँ पे ये आपने देखा डाटा ऐड करने का कितना आसान तरीका है। जैसे हम लोग कोड लिखते हैं userform से टेक्स्ट बॉक्स में ट्रांसफर करने के लिए, या सीट टू सीट भी डाटा ट्रांसफर के लिए जो, जो लूप का यूज करते हैं, सेम मेथड यहाँ पे यूज हुआ है। अब हमको क्या करना है इसमें, अब मुझे करना है कि मान लो कि इस वाले फॉर्म में, यहाँ पे इस वाले फॉर्म में मैं चाहता हूं कि ये जो नंबर है ना वो लेफ्ट अलाइनमेंट आ जाए, या जैसे आपका अमाउंट हो कुछ हो, तो ये वाला जो है ये हम लेफ्ट अलाइनमेंट चाह रहे हैं, राइट। तो लेफ्ट अलाइनमेंट के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे आप जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे dot row dot column, column को हमें करना है कॉलम, और कॉलम नंबर कितना है वो आपका, ये डी कितने नंबर में है, तो चार नंबर में है, तो चार dot alignment equal to. अब आपको देखिए यहाँ पे बहुत सारा चीज है, आपको क्या करना है, left top right bottom right centre. तो हमें मान लीजिए कि राइट और सेंटर में रखना है। राइट सेंटर का मतलब समझ रहे हैं आप लोग कि सपोज that मान लो कि ये एक बहुत बड़ा है यहाँ पे, इसको हम चाह रहे हैं कि राइट में तो रहे बट इसके बीच में रहे, ठीक है, जैसे यहाँ पे आप जाते हो, यहाँ पे इस पे क्लिक कर देते हो राइट सेंटर हो गया, तो वही चीज यहाँ पे राइट सेंटर है। अब जब आप इसे रन करोगे यहाँ पे तो देखो ये कॉन्टैक्ट आपका क्या हुआ, राइट सेंटर हो गया। अब इसी तरह अगर आप कोड के थ्रू भी चाहते हो कुछ इसका फॉन्ट वगैरह चेंज करना, तो आप यहीं पे फॉन्ट चेंज कर सकते हो। जैसे कि रो और रो नंबर, कौन से रो नंबर का फॉन्ट चेंज करना चाहते हो। मान लो कि एक नंबर जो हमारा हेडर है उसका जो फॉन्ट साइज है, font size, font size, font size या फॉन्ट नेम, ये थोड़ा बड़ा दिखे, तो आप यहां से बड़ा कर सकते हो। इक्वल टू इसको ग्यारह कर देंगे तो आपका फॉन्ट साइज जो है ये वाला थोड़ा बड़ा हो जाएगा, राइट। अब हम चाहते हैं कि यहाँ का जो कलर है ना, ये कलर जो है थोड़ा दूसरा हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे हम जाएंगे और करेंगे डॉट रो और one dot back colour. Back colour हमें क्या चाहिए, मान लीजिए कि हम कर देते हैं वी वी एल ओ। अभी हम जस्ट वी वी एल ओ कर देते हैं, बाद में आप बता सकते। तो देखिए ये येलो हो गया। अगर इसमें कुछ दूसरा कलर करना है, मान लीजिए कि किस तरह का कलर आपको चाहिए, वो आपको देखना होगा कि आपको किस तरह का इसका बैकग्राउंड चाहिए। सपोज that मान लीजिए कि इसमें आप गए, क्या है यहाँ पे रेड ग्रीन ब्लू का क्या नंबर है, तो एक सौ उनसठ साठ एक सौ सत्तावन। तो आपको क्या करना है यहाँ पे आर जी बी उनसठ साठ एक सौ सत्तावन। जैसे ही आप इसे रन करोगे आर जी बी एक सौ उनसठ सत्तावन सही है। यहाँ पे ये क्या हुआ, इसका कलर चेंज हो गया। इसी तरह इसका अगर फॉर कलर चेंज करना है, व्हाइट करना है या कोई भी कलर का करना है, तो क्या करना है मुझे, dot row one dot four colour equal to B V Y. ये देखिए ये व्हाइट हो गया आपका, राइट। चलिए ये तो हो गया डाटा ऐड करने का। अब हम चाहते हैं कि जब इसमें हम सिलेक्ट करें तो ये इंटायर सेलेक्ट होना चाहिए, राइट। तो इंटायर सेलेक्ट के लिए आपको क्या करना है, vba में जाकर इसके प्रॉपर्टी में थोड़ा चेंज करना होगा। इसको सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पे, यहाँ पे सिलेक्शन मोड जो है, सिलेक्शन मोड को आपको यहाँ पे करना है कि आपको रो वाइज करना है या कॉलम वाइज करना है। तो हमको बेसिकली रो वाइज करना है। तो रो वाइज अगर आप सिलेक्ट करेंगे तो देख रहे हैं नहीं, ये रो वाइज सिलेक्ट हो गया। इसी में अगर आप कहेंगे इसको कि मुझे कॉलम वाइज करना है, तो देखिए मैं बता रहा हूं यहाँ पे जस्ट आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। सिलेक्शन मोड में जाएंगे और यहाँ मान लीजिए कि आपने कॉलम कर दिया, तो देखिए ये कॉलम केवल चेंज हो रहा है। अगर इसी में मुझे लिस्ट बॉक्स करना है तो ये लिस्ट बॉक्स का वही यानी रो का ही एक तरह से सिलेक्शन है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको कर देंगे बाई रो। अब जब आप इसे रन करेंगे तो यहाँ पे ये इस तरह के चेंजेस होते रहेंगे, राइट। ये सिलेक्शन हो गया। तो हमारा लिस्ट बॉक्स ये कंप्लीट हो गया और आप इसको जितना चाहो आप मॉडिफाई कर सकते हो। मैं इसका लिंक डॉक्यूमेंटेशन, ये हमें डॉक्यूमेंटेशन भी प्रोवाइड करते हैं कि कौन से कोड से आप क्या लिख सकते हैं। तो यहाँ पे सारे कोड का मेथड लिखा हुआ है, तो यहाँ से करके भी आप इस चीज को बना सकते हो। नाउ अब हम चलते हैं इसके चेंज इवेंट पे।
कि जब हम इसमें चेंज करें तो हमारे सीट में भी चेंज हो जाना चाहिए, राइट। चेंज होने से पहले मैं चाह रहा हूं कि जब इसमें मैं जस्ट क्लिक करूं तो इसका डाटा जो है ना हमारे इस लिस्ट बॉक्स में भी तो आना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इस पर डबल क्लिक करेंगे और यहां पर हम करेंगे चेंज, सॉरी सेल क्लिक पे करेंगे। जैसे ही सेल पे क्लिक करें तो क्या हो, सिंपल सा है। यहां पे आपको बता भी रहा है कि वाई वैल क्या है, रो है, row as a long, Y val column as a long, यानी केवल रो और कॉलम इसको बताना है कि कितने नंबर रो को आप फाइंड कर रहे हो, कितने नंबर कॉलम को। और इसमें सबसे बड़ी अच्छी चीज क्या है कि अगर आपके सीट में, जैसे आप यहां देखो, इस कॉलम का नंबर, इस रो का और इस कॉलम का नंबर क्या है, अगर कोड से देखें तो ये वन नंबर कॉलम है और रो नंबर भी क्या है, वन, राइट। यहां पे ये कितना है, कॉलम नंबर भी वन है, रो नंबर भी वन है। तो इसमें आपको कुछ चेंज करने की जरूरत है ही नहीं। आप सिंपली क्या करोगे, जस्ट आप सपोज that मान लो कि इसमें जाओ और हमें यह देखना है कि हमने कौन सा रो सेलेक्ट कर रखा है, तो वो हम फाइंड कैसे करेंगे, तो हम करेंगे selected row equal to me dot grid view one dot dot active cell dot dot row index. तो यहां से क्या होगा, जो आपने सेलेक्ट किया है उसका रो इंडेक्स ये निकाल देगा, रो नंबर निकाल देगा। और जब आपको रो नंबर निकल गया तो आपको करना क्या है, जस्ट आपको करना है for data column equal to one two five, next data col. और हमें क्या करना है, तो मी और text box and data col equal to me dot grid view one dot cell, cell में रो नंबर क्या देना है हमें, तो रो नंबर हमारा क्या हो जाएगा, सेलेक्टेड रो, राइट, यही है ना, सेलेक्टेड रो है, सेलेक्टेड रो कॉमा कॉलम हमारा क्या हो जाएगा, कॉलम हमारा हो जाएगा data column dot text, that's it. अब इसको आप इस पे रन करो, जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे डाटा आपका यहाँ आ गया। बहुत ही सिंपल तरीका है इसको चेंज करने का। अब इसमें चेंज करने पे अगर हम यहाँ पे चेंज करें, जैसे यहाँ पे अगर यश राज है तो मैं चाहता हूं कि मैं राजा लिखूं तो यहाँ पे भी राजा चेंज हो जाए और हमारा यहाँ भी चेंज रहे। तो ये कैसे होगा, तो इसके लिए हमको करना होगा, इसके चेंज इवेंट में चलना होगा कि सेल के चेंज इवेंट में यहाँ पे आप चलेंगे, यहाँ पे सेल चेंज इवेंट है, इस पे आप क्लिक करेंगे। इसमें भी सेम प्रक्रिया है। आपको करना क्या है, जस्ट आप एक काम करो, इसको कॉपी कर लो आप, और यहाँ पे हमने रो इंडेक्स तो निकाल ही रखा है, सिलेक्टेड कॉलम भी निकालना है, तो me dot grid view one dot active cell dot col index, column का इंडेक्स निकल जाएगा। और कॉलम का जब इंडेक्स निकल जाएगा तो यहाँ पे हमको क्या करना है, जस्ट हमको इस लूप की जरूरत यहाँ नहीं है, और इसमें हमें क्या करना है, सीट में बेसिकली ट्रांसफर करना है डाटा मुझे। तो यहाँ पे करेंगे, इसे भी रहने देते हैं क्योंकि साथ में हमारे इस पे भी तो टेक्स्ट बॉक्स में भी तो चेंज होने चाहिए। तो हम यहाँ पे करेंगे Sheet one dot cell, cell में कितने नंबर रो में जाना है, तो सिलेक्टेड रो में ही जाना है, क्योंकि सेम मैंने बताया था कि उसका नंबर अभी सेम है। अगर ऊपर नीचे होता है तो आप इसे मैथमेटिक्स कैलकुलेशन करके प्लस माइनस कर सकते हैं। Selected row comma selected column is equal to क्या होगा, तो me dot grid view dot cell selected row selected row comma selected column dot right. उसी के बाद यहां पे भी जाएंगे, ये तो सेम रहेगा कि टेक्स्ट बॉक्स एंड कितना नंबर मुझे चाहिए, selected column, right. Selected column में यहां पे कौन सा आएगा, डाटा कॉलम की जगह पे सिलेक्टेड रो तो है ही, लेकिन डाटा कॉलम हमारा कौन सा होगा, कॉलम नंबर। तो कॉलम नंबर हमारा यहाँ पे हो जाएगा सिलेक्टेड कॉलम डॉट टेक्स्ट। अब आप इसे रन करो और यहाँ पे हम जाते हैं और इसे चेंज करते हैं, इसको सिलेक्ट किया तो यहाँ यश राज आ गया, यहाँ भी यश राज आ गया। मैं इसे करता हूँ राम जी, जैसे ही राम जी पे इंटर किया तो आप देखो यहाँ भी चेंज हुआ, यहाँ भी चेंज हुआ, राइट। तो इस तरह आप किसी भी सेट, किसी भी सेल को, जैसे इसको आपने सेलेक्ट किया, इसका नंबर चेंज कर देता हूँ, इसका हम इस तरह का नंबर डाल के मैं इसमें इंटर प्रेस किया तो ये देखिए कितना नंबर है, one two three four, four number है। यहाँ पे देखिए वन टू थ्री फोर, ये फोर नंबर यहाँ पे चेंज होना चाहिए और आपका यहाँ पे चेंज होना चाहिए। तो जैसे ही आपने यहाँ पे इंटर मारा तो ये देखो यहाँ चेंज हो गया और आपका यहाँ भी चेंज हो गया। अब आता है यहाँ पे आप देखोगे कि userform में मैंने डिलीट का भी एक ऑप्शन दिया है कि डिलीट हमारा यहाँ से तो हो ही जाए, साथ में हमारे इस लिस्ट बॉक्स से भी डिलीट होना चाहिए, राइट। तो डिलीट करने के लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे इसमें जाएंगे और यहाँ करेंगे, सीट से तो डिलीट हो ही जाएगा इससे हमारा। अब मुझे लिस्ट बॉक्स से करना है तो सिलेक्टेड रो हम क्या निकालेंगे, सिलेक्टेड रो हमने बताया है जो active cell dot row index, यह हमारा सिलेक्ट रो हो गया। उसके बाद यहाँ पे करना है me dot grid view one dot delete row, और कितना नंबर रो डिलीट करना है मुझे, तो जो सिलेक्टेड रो है उसको डिलीट करना है और कितना करना है, एक ही करना है, count total, total number of row कितने डिलीट करने हैं, तो एक करना है, तो हम यहाँ पे एक कर देंगे, दैट्स इट. अब यहाँ पे चलते हैं, सपोज that मान लो कि सबसे लास्ट वाला हम इसे सिलेक्ट किए और इसको डिलीट करना है, तो यहाँ से डिलीट हो गया, यहाँ से भी डिलीट हो गया, राइट। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर इसमें अगर आपको और आगे कुछ जानने हैं, इसके और प्रॉपर्टी के बारे में जानने हैं तो प्लीज कमेंट करके बताएं, तो मैं इस पे एक दूसरा वीडियो बना दूंगा। और आप लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो यार, मोटिवेशन मिलता है उससे। और अच्छा वीडियो लगा हो तो एक लाइक और शेयर जरूर कर देना। इसी के साथ धन्यवाद।